Hello students, welcome to my YouTube channel maths idol. Myself doctor kavita gupta। बच्चों, मैं आज sylow theorems में आपको बताऊंगी ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40 पे हम sylow theorems लगाकर किस तरीके से various results about the group of order 40 derive करेंगे। बच्चों, इससे पहले का लेक्चर जरूर देख के आना, ऑर्डर 30 वाला, उसी का कॉन्सेप्ट यूज करके हम ऑर्डर 40 भी यूज कर निकालेंगे, तो ये आपको बहुत सिंपल लगेगा। तो करते हैं बेटा स्टार्ट। देखो क्या है इसमें। देखो, हमारे को लगानी है sylow theorems ऑर्डर 40 के ऊपर और उससे हम कुछ डिडक्शंस निकालेंगे ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40 के बारे में। तो सबसे पहले हमने जी को ये ग्रुप मान लिया ऑर्डर 40 का, 40 का प्राइम फैक्टराइजेशन लिखा तो आपको पता चला टू क्यूब इंटू फाइव आ गया। मैंने हमेशा सिखाया है जितने भी sylow theorems के क्वेश्चन है सब में पहले Sylow first theorem लगाइए, ये देखिए कि कितने तरीके के साइलो पी सब ग्रुप्स हमारे पास हैं, फिर साइलो की थर्ड थ्योरम लगाइए। और एक बात याद रखनी है कि अगर साइलो सब, सब ग्रुप यूनिक है तो नॉर्मल होगा, नॉर्मल है तो यूनिक होगा। बस इन तीन चार चीज़ों का इस्तेमाल करके आप जो है ये डिडक्शंस बहुत आराम से कर पाते हैं। तो सबसे पहले देखो बेटा, मेरे पास है टू क्यूब इंटू फाइव, तो ये टू क्यूब आ रहा है ना, तो टू क्यूब तो डिवाइड कर रहा है ऑर्डर ऑफ जी को, बट टू की पावर फोर नहीं डिवाइड कर रही है। तो हमें पता चला कि जी के पास एक साइलो टू सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर एट होगा। ठीक है बेटा, ये साइलो पी होता है, पी की वैल्यू टू हो गई तो साइलो टू सब ग्रुप आ गया, और ऑर्डर कितना होगा, ये टू क्यूब जो उसको डिवाइड कर रहा था, तो टू क्यूब हो गया एट, तो एट ऑर्डर का एक साइलो टू सब ग्रुप निकल आया। ऐसे ही बेटा ये फाइव का भी बना सकते हो कि five divides order of G, but five square does not divide order of G. देखो जो यहाँ लिखा हुआ है ना ऑर्डर ऑफ जी के अंदर, बस उतनी ही पावर डिवाइड करेगी, उससे ज्यादा नहीं करेगी। ठीक है ना, तो फाइव स्क्वायर डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ फाइव डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ जी को, बट फाइव स्क्वायर नहीं करता। तो इसके पास एस फाइव मतलब साइलो फाइव सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा, और उसका ऑर्डर कितना होगा, जो ये डिवाइड कर रहा होता है ना वो वाला नंबर ऑफ ऑर्डर फाइव। तो पहले मैंने जी के ऊपर जो है ना साइलो की फर्स्ट थ्योरम लगा ली। ठीक है, तो साइलो टू सब ग्रुप में मिल गए मुझे, साइलो फाइव सब ग्रुप भी मिल गए और उनका ऑर्डर भी पता चल गया। अब मैं देखूंगी कि कितने कितने हैं मेरे पास साइलो टू सब ग्रुप और साइलो फाइव सब ग्रुप। तो उसके लिए मैं साइलो की थर्ड थ्योरम लगाऊंगी। साइलो की थर्ड थ्योरम बच्चों रिकॉल कर लीजिए, आपके पास फॉर्मूला होता है N P equal to one plus K P. तो यहाँ पर पी की वैल्यू टू डाली तो आ गया N two equal to one plus two K, और वो क्या होता है वन प्लस टू के डिवाइड्स एम। यहाँ पर एम क्या है, मैंने आपको सिखाया कि अगर मैंने लिखा है ऑर्डर ऑफ जी जो है टू क्यूब इंटू फाइव है, अगर आप टू वाले का काम कर रहे हो, साइलो टू सब ग्रुप्स निकाल रहे हो, तो उसको छोड़ दो, बाकी का बचा हुआ नंबर, बाकी में क्या बच गया फाइव, तो ये फाइव को डिवाइड करेगा। तो वन प्लस टू के डिवाइड्स फाइव, तो फाइव के कितने डिवाइजर्स आ जाएंगे, वन और फाइव।
तो मेरे पास आ जाएगा वन प्लस टू के, या तो वन होगा या फाइव होगा। मैंने दोनों केसेस बना के देख लिए कि दोनों पॉसिबल है या एक ही पॉसिबल है। तो वन प्लस टू के को वन डाला तो के की वैल्यू ज़ीरो आ गई विच बिलोंग्स टू जेड है इंटीजर है तो ये केस पॉसिबल लग रहा है मुझे। अगर मैं वन प्लस टू के को फाइव लेती हूँ तो के की वैल्यू टू आ रही है which again belongs to integer तो ये केस भी पॉसिबल लग रहा है। तो हमें पता चला कि जी के पास या तो वन या फिर फाइव साइलो टू सब ग्रुप्स होंगे और उसका ऑर्डर क्या होगा? टू क्यूब था which is equal to eight ठीक है? तो अगर जी के पास एक ही हो तो मैंने हमेशा बताया, जब वन मिल जाए तो you uniqueness का इस्तेमाल करके नॉर्मल बना लो। तो हमें पता चला जी के पास अगर एक ही साइलो टू सब ग्रुप होता तो वो नॉर्मल होता, ठीक है ना? अब देखो फाइव जो था ये मैंने ऊपर आपको करवा भी दिया है। अब जैसे मैंने ऊपर टू का काम किया है ना यहाँ पर, अब क्योंकि ऑर्डर ऑफ़ जी क्या था आपके पास टू क्यूब इंटू फाइव था तो टू का तो हम काम कर चुके हैं, अब फाइव का काम करेंगे। तो पहले फाइव के ऊपर Sylow first theorem लगाई तो आपको पता चला कि इसके पास साइलो फाइव सब ग्रुप्स है, ठीक है, जिसका ऑर्डर फाइव है। तो अब मैंने उस साइलो फाइव सब ग्रुप का के कितने हैं, sylow third theorem लगाऊँगी। साइलो की थर्ड थ्योरम है N P equal to one plus K P, P की वैल्यू फाइव डाल दी तो एन फाइव आ गया वन प्लस फाइव के। अब ये किसको डिवाइड करेगा, आपको मैंने बताया ऑर्डर ऑफ जी है two cube into five, five का आंसर निकाल रहे हो ना, तो बाकी का बचा हुआ नंबर जो होगा ये एम बन जाएगा। तो वन प्लस फाइव के किसको डिवाइड करेगा, टू क्यूब को डिवाइड करेगा which is equal to eight. तो यहाँ से पॉसिबिलिटी बेटा मेरे को मिल गई एट के जितने भी डिवाइजर थे सारे निकाल लिए which is one two four और एट। तो मुझे पॉसिबिलिटीज मिल गई वन प्लस फाइव के की कितनी हो गई, वन टू फोर और एट मिल गई। तो अब इन सबको लगा के देखो कि क्या के इंटीजर आ रहा है इन सब में, जिसमें इंटीजर आ रहा होगा वो केस पॉसिबल है, जिसमें नहीं आ रहा होगा वो पॉसिबिलिटी नहीं होगी। तो मैंने वन प्लस फाइव के की वैल्यू वन डाली, टू डाली, फोर डाली और एट डाली। आप देखो कि सिर्फ one plus five K equal to one पर के जो है इंटीजर आ रहा है, तो ये केस पॉसिबल है, बाकी सब पे नॉन इंटीजर्स आ रहे हैं तो ये सब केस पॉसिबल नहीं है। तो मेरे पास सिर्फ एक ही यूनिक साइलो फाइव सब ग्रुप निकल कर आ गया। अगर यूनिक है तो नॉर्मल है, तो हमें पता चला कि साइलो फाइव सब ग्रुप तो मेरे पास नॉर्मल निकल कर आ गया। ठीक है बेटा, तो मुझे पता चला यूनिक साइलो फाइव सब ग्रुप आपके पास एक एग्जिस्ट करता है जिसका ऑर्डर फाइव है। तो आपको ये भी पता चल गया कि ऑर्डर ऑफ ग्रुप अगर फोर्टी है तो उसके पास यूनिक साइलो फाइव सब ग्रुप है जिसका ऑर्डर फाइव है। अब ये फाइव यूनिक है तो नॉर्मल है, नॉर्मल मिल गया तो एक प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप मिल गया, तो मुझे ये भी पता चल गया जी इज नॉट सिंपल. ठीक है, तो एक डिडक्शन तो ये भी हो गई। दूसरी डिडक्शन हमारे को ये हुई कि ग्रुप ऑफ ऑर्डर अगर फोर्टी है तो उसके पास हर हल में एक यूनिक नॉर्मल सब ग्रुप जरूर होगा, जो मैंने अभी अभी प्रूफ किया। ठीक है, अब देखो हम क्या करेंगे। Now consider the case when N five equal to one और N two equal to five, क्योंकि हमारे पास ऊपर एन टू कितने निकले थे, देखो एन टू की पॉसिबिलिटी निकली थी ये, एन टू निकला था या तो वन या फिर फाइव, ठीक है ना। तो और एन फाइव का हमें पता चल गया वो एक ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता, तो ये तो फिक्स हो गया। N five equal to one तो फिक्स हो गया। एन टू का भी फिक्स नहीं है, एन टू या तो वन है या फिर फाइव है। तो मैंने केस कंसीडर कर लिया कि सपोज कर लो एन टू फाइव है, ठीक है। तो मैं देखती हूँ कि N two equal to five possible है या नहीं है। अगर N two equal to five possible नहीं है तो फिर N two equal to one ही हो जाएगा, ठीक है। तो अगर मैंने एन टू को फाइव लिया तो मेरे पास क्या आएगा, देखो बेटा जब भी आपके पास ऐसे आ जाए ना, एक नॉर्मल है और दूसरा जो है सिर्फ सब ग्रुप है, तो हमेशा प्रोडक्ट सब ग्रुप बना लेना। तो एन फाइव अगर वन है तो एक ही यूनिक साइलो फाइव सब ग्रुप है तो उस वो नॉर्मल होगा, उसका नाम मैंने एच रख दिया, एच नॉर्मल इन जी। और एन टू अगर फाइव है तो वो नॉर्मल नहीं होंगे क्योंकि वो यूनिक नहीं है, यूनिक नहीं है तो नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल भी नहीं, नहीं है तो वो सिर्फ सब ग्रुप रह जाएगा। तो जब भी ऐसी चीज़ बने ना साइलो के क्वेश्चंस के अंदर कि एक नॉर्मल है और दूसरा सब ग्रुप है, तो उनके प्रोडक्ट का जरूर इस्तेमाल कीजिए कि उसका प्रोडक्ट सब ग्रुप होगा, H K is a subgroup of G, ठीक है। तो ये वाला इस्तेमाल करेंगे तो फिर अब इसका इंडेक्स विंडेक्स तक हम इसको लेकर जाते हैं। तो अब देखो मुझे पता चला कि एच और के में एच नॉर्मल है और के सिर्फ एक सब ग्रुप है, ठीक है। तो ए, क्योंकि intersection of two subgroup is always a subgroup, तो एच इंटरसेक्शन के जो है सब ग्रुप है, तो ग्रुप की सारी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करेगा। और क्योंकि H intersection K contained in H भी होता है और के भी होता है, तो H intersection K is a subgroup of H भी आ जाएगा और के भी आ जाएगा। तो फिर मैं लैग्रेंजेस थ्योरम लगाऊँगी तो मुझे पता चलेगा कि order of the subgroup divides order of the group. तो ऑर्डर ऑफ एच भी डिवाइड करेगा और के को भी डिवाइड करेगा। ऑर्डर ऑफ एच मेरे पास फाइव है, ऑर्डर ऑफ के मेरे पास एट है, तो इनके जीसीडी को भी डिवाइड करेगा। जीसीडी इनका वन आएगा, तो एच इंटरसेक्शन के क्या आ जाएगा आपके पास, ऑर्डर वन आ जाएगा। वन ऑर्डर है तो इसके पास सिर्फ एक ही एलिमेंट हुआ आइडेंटिटी। तो मुझे पता चला एच और के के पास एक ही कॉमन एलिमेंट है which is identity. अब यहाँ से हमेशा ओ एच के निकाल लो, ऑर्डर एच के, ठीक है बेटा। अब आप देख रहे हो कि अब आपसे चीज़ें इकट्ठी होनी शुरू हो जाएँगी। जब पहली बार ग्रुप ऑर्डर थर्टी में कर रहे थे तो लग रहा होगा ये कैसे हो रही हैं सारी चीज़ें। अब आप देखोगे कि जैसे ही आपको एक चीज़ नॉर्मल मिल जाती है और दूसरा सब ग्रुप मिल जाती है ना, तो हम प्रोडक्ट सब ग्रुप एच के बना लेते हैं और हम शो करते हैं पहले एच इंटरसेक्शन के आइडेंटिटी है और फिर हम ऑर्डर ऑफ एच के निकाल लेते हैं हमेशा। तो हमने ऑर्डर ऑफ एच के निकाला तो मेरे पास आ गया order H order K upon order H intersection K, value डाली तो फोर्टी आ गया, which itself is equal to the order of the group. तो मुझे यहाँ से पता चल गया G equal to H K है आपका, कि जो जी है वो एक्चुअल में <clears throat> प्रोडक्ट ऑफ टू सब ग्रुप्स था एच और के, जिसमें एच का ऑर्डर फाइव था और के का ऑर्डर एट था। ये साइलो फाइव सब ग्रुप था, ये के जो Sylow A two subgroup of order eight था, इसमें एच नॉर्मल था और के अभी तक तो एक सब ग्रुप ही है। ठीक है बच्चों, सबको समझ आ गई है, यहाँ तक बात क्लियर हो गई है?
तो अब क्या हो जाएगा, ये मेरी एक डिडक्शन टू बनी कि अगर ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40 दे रखा है तो G equal to H K होगा, where H and K are subgroups of G of order 5 and 8 respectively, where H is normal in G and K is a subgroup of G. तो ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40 के बारे में मैंने आपको दो बातें बता दी। अब देखिए तीसरा केस कंसीडर करते हैं, एन फाइव इक्वल टू वन और N two equal to one. तो देखिए मेरे पास क्या है कि इसका मतलब हो गया N five equal to one मतलब साइलो फाइव सब ग्रुप यूनिक है, N two equal to one मतलब साइलो टू सब ग्रुप भी यूनिक है। तो यूनिक है तो दोनों नॉर्मल है, दोनों नॉर्मल हो गए और ऊपर हमने शो कर दिया G equal to H K। अगर ये दोनों नॉर्मल होते तो मेरे पास क्या बन जाएगा, G is the internal direct product of H and K। दोबारा से सुनिए, इंटरनल डायरेक्ट प्रोडक्ट की डेफिनेशन क्या थी, दो जो सब ग्रुप्स लिए जाते हैं वो दोनों के दोनों नॉर्मल होने चाहिए, ठीक है ना। तो G is equal to H K हो, where H and K both are normal in G and H intersection K अगर आइडेंटिटी हो तो हम बोलते हैं G is the internal direct product of H and K। तो मैंने H intersection K identity है ये मैं ऑलरेडी शो कर चुकी हूँ, G equal to H K मैंने ऊपर शो कर दिया था। अगर इसमें H और K दोनों नॉर्मल हो जाते तो मेरा बन जाएगा G is equal to H cross K। Clear है? तो मेरी डिडक्शन थर्ड मिली कि ऑर्डर ऑफ ग्रुप अगर 40 है तो G has a unique Sylow 2 subgroup of order 8 and unique Sylow 5 subgroup of order 5। अगर ऐसा है कि दोनों हैं उसके पास और दोनों के दोनों यूनिक हैं तो G is the internal direct product of these two Sylow subgroups, ठीक है। अगर दोनों नॉर्मल आ जाते तो इंटरनल डायरेक्ट प्रोडक्ट है, और अगर एक नॉर्मल होता और एक सिर्फ सब ग्रुप होता तो G equal to H K की पॉसिबिलिटी आ जाती। ठीक है बच्चों, सबको समझ आ गया मैंने क्या कराया आपको ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40 के अंदर। तो दो तीन इंपॉर्टेंट डिडक्शंस मैंने आपको करवा दिए हैं कि आपके पास या एन फाइव मतलब सॉरी नॉर्म साइलो फाइव सब ग्रुप तो आपके पास हमेशा ही नॉर्मल होगा, साइलो टू सब ग्रुप या तो नॉर्मल है या नहीं है। अगर वो नॉर्मल हो जाएगा तो जी जो है इंटरनल डायरेक्ट प्रोडक्ट बन जाएगा एच और के का, और अगर वो नॉर्मल नहीं हुआ तो सिर्फ जी जो है एच के के बराबर रह जाएगा। ठीक है, G is the product of this H and K and G is H intersection K आपका आइडेंटिटी था ही। ठीक है बच्चों, समझ आ गया यहाँ तक। तो ये था ग्रुप ऑफ ऑर्डर 40। नेक्स्ट क्लास में बेटा आपको जो एक थ्योरम मैंने बीच में यूज़ कराई थी, थ्योरम 24.6, इसको मैं यूज़ कर चुकी हूँ, बट मैंने आपको इसका प्रूफ नहीं कराया था, तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको इसका प्रूफ कराती हूँ। तो पढ़ाई करते रहें बच्चों, ऑल द बेस्ट।